मोतीचूर का लड्डू बनाना इतना मुश्किल काम लगता है, जैसे लगता है कि अरे क्या करें, अब कैसे बनाएं। तो आज हम इतना आसान और सीक्रेट तरीका आपके साथ शेयर करेंगे कि आपका जो है मोतीचूर का लड्डू एकदम मार्केट की तरह से परफेक्ट बनेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहला काम आपको बेसन छान करके लेना है, क्योंकि बेसन में हल्के छोटे-छोटे से कण होते हैं, तो इस वजह से बेसन आपको ज़रूर से छान लेना है। और इसके बाद इसमें आपको थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एकदम अच्छे से पतला बैटर तैयार कर लेना है। यहाँ पे जो है बैटर जो है ये थोड़ा पतला ही रहेगा, गाढ़ा नहीं रहेगा। तो ये देख सकते हैं इस तरह का हमें बैटर तैयार कर लेना है। अगर इससे थोड़ा सा पतला भी हो गया तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन गाढ़ा नहीं होगा। और क्या करना है, आपके पास अगर जो है बूंदी बनाने वाला झारा नहीं है तो आप जो है अपने किचन में आपके पास होगा जो है नमक का पैकेट होता है, रिफाइंड तेल का पैकेट होता है या दूध दही का भी पैकेट होता है, तो उससे उसकी हेल्प से भी आप बहुत अच्छी बूंदी बना सकते हैं। तो अब हम जो है पैकेट के ऊपर साइड से हम इस तरह से हम काट ले रहे हैं और अब हम इसके अंदर जो है बेसन का घोल डाल देंगे। तो हमें थोड़ा सा इसके अंदर जो है बेसन का घोल डालेंगे और इसे हम अच्छे से ऊपर साइड जो है इसको हम बंद कर देंगे अच्छे से। इस पर एक रबड़ या लास्टिक लगा दें ताकि जो है बूंदी डालते समय ये ऊपर से निकले ना। तो यहाँ पे हमने तेल रखा हुआ गर्म हो गया अच्छे से। अब इसमें एक छोटा सा छेद करेंगे। तो फ्रेंड्स बिल्कुल छोटा सा आपको सुराख करना है, अगर बड़ा हो जाएगा तो अच्छा बनेगा नहीं। तो फ्रेंड्स अगर आप जो है पहली बार बूंदी बनाते हैं तो आपसे थोड़ा बहुत जो है अब पहली बार में अच्छे से नहीं बनेगा, थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन आप दो तीन बार जब इसी काम को करेंगे तो एकदम अच्छे से बनने लगेगा। तो फ्रेंड्स हम बता दें कि आज हमने पहली बार जो है ये बूंदी का लड्डू बनाया हुआ है मोतीचूर का। तो ये फ़र्स्ट टाइम हमने जब डाला बैटर को तो इतना अच्छा नहीं बना, लेकिन फिर जब हमने सेकंड बार डाला तो हमने जो है दोबारा हमने इस जो है पाइपिंग बैग से बनाया तो ये थोड़ा अच्छा बना। लेकिन ये नहीं है कि ये जो है बाकी की पन्नी से नहीं अच्छा बनेगा, पैकेट से आप जो है रिफाइंड की पन्नी से भी बहुत अच्छा बनेगा। लेकिन कोई भी चीज़ अगर आप बार बार करते हैं तो वो अच्छे से बनने लगता है। तो ये दोबारा वाला भी देख सकते हैं आप, पहले वाले से बेटर बना है ये। और तो इसे आप जो है थोड़ा ऊपर से डालते रहिए, आप पतला घोल रहेगा तो बहुत अच्छे से बूंदी गिरेगी। तो ये देखिए ये वाला भी अच्छा बना है, आप देख सकते हैं गोल गोल बूंदी बनी है, लेकिन जितना अच्छा बनना चाहिए ये वाला भी उतना नहीं है। तो लेकिन फिर हमने इसे हम तेल से निकाल लेंगे। तो आप एक छन्ने से अच्छे से इसका तेल निकाल लें और थोड़ा बहुत तेल रह जाता है तो कोई बात नहीं, लड्डू में थोड़ा उतना अच्छा लगेगा उसका टेस्ट, थोड़ा चमक आएगी उससे। तो इसे हम तेल से बाहर निकाल ले रहे हैं और इसके बाद अब हम फिर से बनाते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये हमने फिर से बनाना शुरू किया है। तो अब की बार वाला आप देख सकते हैं हर बार से बहुत अच्छा बन रहा है। इसकी बूंदी एकदम छोटी-छोटी दानेदार गोल-गोल बन रही है और बनाते बनाते अब जो है आप देखिए, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से बनने लगा है। तो फ्रेंड्स ऐसा कुछ नहीं होता है कि कोई चीज़ किसी से नहीं होगा। अगर आप उस चीज़ को करना चाहते हैं तो आप उसे कर सकते हैं, कोई चीज़ मुश्किल नहीं होता है। तो ये देखिए हमने एक बार बनाया, दो बार बनाया, लेकिन तीसरी बार में एकदम परफेक्ट बूंदी बनने लगी। ये देखिए बिल्कुल छोटी-छोटी, कोई कह ही नहीं सकता है कि इसे हमने झारे से नहीं बनाया हुआ है। तो आप जो है आप नमक के पैकेट से, दूध के पैकेट से भी आप बहुत ही अच्छा सा बूंदी बना सकते हैं। तो इसी तरह से हम जो है सबको बना ले रहे हैं। तो यहाँ पे हम दिखा रहे हैं कि ये देखिए, ये हमारा फर्स्ट जो है बैच का है और ये हमने दोबारा से बनाया हुआ है और ये भी ठीक ही बना हुआ है। और लेकिन जो हमने लास्ट वाला बनाया है वो वाला बहुत अच्छा बना है, उसमें कोई कमी नहीं, एकदम परफेक्ट बूंदी बन करके तैयार हुई है। ये देख सकते हैं एकदम छोटी-छोटी गोल-गोल दानेदार बनी हुई है। तो फ्रेंड्स बनाना तो बहुत ही आसान था, पहले हमें लगा थोड़ा मुश्किल होगा, हो सकता है ना बने हमसे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। बस बूंदी बन गई तो लड्डू बनाना एकदम चुटकियों का खेल है, आप मिनटों में इसे बना सकते हैं। तो फिर अब हम चलते हैं चाशनी बनाने। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे हमने रखा है एक कढ़ाई और यहाँ पे हम डालेंगे एक कप चीनी। एक कप चीनी में हमने यहाँ पे डालना है डेढ़ कप पानी और चीनी में हम डालेंगे आधा चम्मच, हम यहाँ पे इलायची पाउडर डाल देंगे, थोड़ा उससे जो है फ्लेवर अच्छा आ जाएगा इलायची इलायची पाउडर का। और फिर डालेंगे दो से तीन बूंद यहाँ पे हम रेड कलर डाल देंगे, फूड रेड कलर डालना है और चाशनी को अच्छे से पल पका लेना है। तो चाशनी को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, एक दो तार की कोई चाशनी नहीं बनानी यहाँ पे। बस जो है चीनी अच्छे से घुल जाए, थोड़ा कुछ देर के लिए पक जाए, थोड़ी चिपचिपी सी चाशनी हो जाए।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
तो यहाँ पे ये देखिए थोड़ी ये चिपचिपी सी चाशनी हो गई है। तो बस अब हम जो है इसके अंदर ये बनी हुई जो बूंदी रखी थी हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे मीडियम आंच पे ही आपको पकाना, हाई फ्लेम पे नहीं पकाना है। तो जब आंच कम रहेगा, लो रहेगा, तो जो है बूंदी जो है धीरे-धीरे करके चाशनी को अपने अंदर पी लेगी। तो बहुत ही अच्छी जो है ये Boondi Ke Laddu बनेगी। तो धीरे-धीरे करके जो है आप देख सकते हैं चाशनी गायब होने लगी है। सारी बूंदी जो है धीरे-धीरे चाशनी को सोख कर ले रही है अपने अंदर।
तो बस आपको धीमे ही आंच पे इसे पकाना है और बस दो मिनट के लिए आप इसे ढक्कन लगा दीजिए और ताकि ये अच्छे से एकदम से चाशनी को अपने अंदर सोख कर ले। और दो मिनट के बाद ये देखिए चाशनी बहुत ही अच्छे से सूख गई और बहुत ज़्यादा आपको इसे नहीं पकाना, बस लगे आपको चाशनी सूख गई है तो आप गैस को बंद कर दीजिए बस। इसके बाद आप एक बर्तन में इसे निकाल लेना है और इसे थोड़ा ठंडा कर लेना है। तो इसमें अब हम डालेंगे थोड़ा सा, हम यहाँ पे खरबूजे का बीज डालेंगे, मगज़ का बीज भी बोलते हैं इसे। और अगर आप चाहें तो इसमें और थोड़े बहुत ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। तो अब ये अच्छे से ठंडा हो चुका है, अब हम इसका लड्डू बना लेंगे। तो लड्डू देख सकते हैं आप कितना आ रहा, कितना अच्छे से बन जा रहा, कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही अच्छा ये गोल गोल बन रहा है। और आप देख सकते हैं कि ये बूंदी भी बहुत ही अच्छी बनी हुई, एकदम गोल मटोल दिख रही है। तो फ्रेंड्स ये लड्डू बनाना बहुत ही इजी था, बस आप अगर पहली बार बना रहे हैं तो आपको थोड़ा मुश्किल लगेगा, लेकिन दो तीन बार अगर आप बनाते हैं एकदम परफेक्ट बनने लगेगा। तो ये देखिए फटाफट से हमने जो है इस तरह से सारे लड्डू को हमें बना लेना है और बहुत ही बढ़िया बन रहा है सारा लड्डू। ये देखिए जैसे लग रहा है कि इसे हमने बाज़ार से लाया हुआ है, कितना अच्छा कलर, टेक्सचर, बहुत ही एकदम परफेक्ट जो है ये मोतीचूर का लड्डू बना है। तो फिर आप इसे जो है इसे आप सजा दीजिए, आपको जिस तरह से इसे जो है सजाना है, ड्राई फ्रूट से, केसर से या चांदी के वर्क से। और फ्रेंड्स हम आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग को हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग हमारी वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है अपने इंस्टाग्राम की जो है लिंक को डाला हुआ है, आप लोग एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। तो यहाँ पे हम एक लड्डू आपको तोड़ करके दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया बन करके तैयार हुआ है।